स्वागत है दोस्तों आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं intafol tablet के बारे में, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इंटास फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के द्वारा यह मेडिसिन बेची जाती है। आज हम जानेंगे इसके यूजेज, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, साथ ही साथ इसकी एमआरपी, किस तरह के परेशानियों में डॉक्टर इस टैबलेट को रिकमेंड करते हैं, महिलाओं को pregnancy में इस टैबलेट से क्या बेनिफिट मिलता है, उन्हें क्यों रिकमेंड किया जाता है, इसकी डोजिंग क्या है और कितने दिनों तक लेना रहता है, किस तरह से लेना रहता है। तो पूरी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहें वीडियो के लास्ट तक। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेडिसिन से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हम अपने यूटयूब चैनल पर शेयर करें वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से जरूर पहुंचे। सबसे पहले जानेंगे इसकी कंपोजिशन के बारे में कि किस किस कंपोजिशन से मिलकर के यह मेडिसिन बनी है। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें दोस्तों calcium L five methyl tetrahydrofolate USP one milligram है, साथ ही साथ मिथाइल कोबालामिन फिफ्टीन हंड्रेड माइक्रोग्राम है। इसके अलावा pyridoxal five phosphate zero point five milligram दिया हुआ है। तो तीन कंपोजिशन से मिलकर के बनी यह मेडिसिन होती है और एक सौ इकहत्तर रुपये इसकी एमआरपी है, जिसमें पंद्रह टैबलेट पाए जाते हैं, यानी वन हंड्रेड सेवेंटी वन रुपीज़ की एक स्ट्रिप आती है जिसमें फिफ्टीन टैबलेट होते हैं। अब हम जानेंगे इसके यूज के बारे में। तो दोस्तों इसका जो रिकमेंडेशन होता है ज़्यादातर pregnancy के दौरान महिलाओं में होता है। जिन महिलाओं में दोस्तों pregnancy कंसीव हुई रहती है वहाँ पर इसका रिकमेंडेशन किया जाता है। इससे उनके शरीर में हीमोग्लोबिन की डिफिशियंसी नहीं होती है, हीमोग्लोबिन बढ़ता है। साथ ही साथ दोस्तों गर्भ में पल रहे शिशु के लिए भी बहुत यह लाभदायी होता है। इससे जो है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट वाली प्रॉब्लम नहीं होती है बच्चों में। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट जो कि दोस्तों बच्चों में खास करके होने की संभावना होती है। न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट दोस्तों एक ऐसी बीमारी है, इस कंडीशन में जो बच्चे की रीढ़ की हड्डी रहती है या पूरा कह सकते हैं बच्चे का जो ग्रोथ होता है वो सही तरीके से नहीं होता है। इस टैबलेट के देने से न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट, जिसे एन टी डी एस भी शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, इस तरह की प्रॉब्लम नहीं होती है। इसके देने से दोस्तों बच्चे का जो स्पाइन कॉर्ड रहता है, जिसे रीढ़ की हड्डी कहते हैं, मेरुदंड की हड्डी कहते हैं, वो प्रॉपर तरीके से डेवलप होती है। साथ ही साथ बच्चे का ब्रेन और विकास भी बच्चे का प्रॉपर तरीके से होता है। इसके अलावा दोस्तों आप इसमें देख रहे हैं कि कैल्शियम मेथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट भी दिया हुआ है, जिससे जो है महिला के जो है गर्भावस्था के दौरान खून भी बढ़ता है इस टैबलेट के देने से। यह दोस्तों मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट जो है फोलिक एसिड का अपग्रेड वर्जन है, जिससे कि जो है हीमोग्लोबिन भी काफ़ी तेजी के साथ में बढ़ता है और गैस्ट्रिक इंटॉलरेंस वाली प्रॉब्लम भी नहीं होती है। इसके अलावा दोस्तों ओवरऑल महिला का जो इम्यून सिस्टम रहता है वह भी इससे मजबूत होता है और महिला में जो भी न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी रहती है वह भी इस टैबलेट के देने से पूरी होती है। बात करेंगे इसके डोज की दोस्तों, तो इसका जो डोज है बेसिकली वन टैबलेट ओडी का इसका डोज दिया जाता है, यानी कि दिन में केवल एक टैबलेट। इसके अलावा साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो इस टैबलेट से कोई विशेष साइड इफेक्ट नहीं होता है। हालांकि कुछ पेशेंट्स में थोड़ा बहुत गैस वाली प्रॉब्लम या फिर pregnancy के दौरान महिलाओं में नौसिया और वोमिटिंग की टेंडेंसी दिख सकती है, जो कि अपने आप ही ज़्यादातर मामले में ठीक हो जाती है। बहुत ज़्यादा कोई साइड इफेक्ट दिखे तो डॉक्टर से सलाह लें और दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे आपसे इसी तरह की किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।